शाहरुख खान की jawan का ट्रेलर गुरुवार को रिलीज हुआ। इसे देखने के बाद सब लोग गुणा भाग करने में लगे हैं कि आखिर फिल्म में कहानी क्या है। ट्रेलर में शाहरुख के इतने अवतार दिख रहे हैं कि इन्हें देखकर सब कंफ्यूज हैं, लेकिन कहानी का राज भी इसी में छिपा है। ध्यान देंगे तो ये पहेली काफी सुलझी हुई मिलेगी। jawan का ट्रेलर देखने के बाद कितने ही लोगों के मुंह खुले रह गए हैं। फिल्म की टीम को और ट्रेलर के एडिटर को इस बात का पूरा क्रेडिट मिलना चाहिए कि ये ट्रेलर जितना दमदार है उतना ही रहस्यमय भी। एक तरफ इस ट्रेलर में शाहरुख खान के कई लुक्स हैं तो दूसरी तरफ अलग-अलग टाइमलाइन और लोकेशन पर घटते इवेंट्स हैं। लेकिन इसके बावजूद ट्रेलर को इस तरह से पैकेज किया गया है कि बार-बार ट्रेलर देखने के बाद भी लोग इसकी कहानी का कोई अंदाजा नहीं लगा पा रहे। jawan के ट्रेलर में सिर्फ शाहरुख के ही सात अलग-अलग लुक्स हैं। शाहरुख के ये लुक्स अलग-अलग और पेशों से जुड़े लग रहे हैं। फिल्म के विलेन विजय सेतुपति के भी तीन अलग लुक्स हैं और कहानी में दो लीडिंग एक्ट्रेसेस नयनतारा और दीपिका पादुकोण नजर आ रही है। लेकिन कई कई बार ट्रेलर देखने के बाद भी जनता फिल्म की कहानी के सिरे नहीं जोड़ पा रही। पक्के वाले फिल्म फैंस ट्रेलर देखकर फिल्म का प्लॉट पता लगाने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन ट्रेलर में इतना कुछ है कि कई डॉट्स कनेक्ट कर पाना मुश्किल ही नहीं, नामुमकिन सा लग रहा है। jawan के ट्रेलर से भले फिल्म की कहानी का पता न चल रहा हो, लेकिन गौर से देखने पर हमें फिल्म के प्लॉट से जुड़ी काफी मजेदार चीजें मिली। आइए jawan के ट्रेलर में नजर आ रही तस्वीरों से जोड़ते हैं कहानी के सिरे। एक, दो या तीन। कितने शाहरुख? सबसे पहले बात उसी सवाल की जो सबसे ज्यादा कंफ्यूज कर रहा है। आखिर फिल्म में शाहरुख के कितने किरदार हैं? ट्रेलर में आर्मी ऑफिसर वर्दी में नजर आ रहे शाहरुख की वर्दी पर बहुत साफ नेम नेम प्लेट है, विक्रम राठौर। हाल ही में ऐसी कई रिपोर्ट्स आई थी कि फिल्म में शाहरुख के एक किरदार का नाम आजाद है। jawan के ट्रेलर में कॉप की वर्दी में वॉक करते हुए शाहरुख का एक सीन है। इस वर्दी पर लगी नेम प्लेट जूम करने पर अंग्रेजी के अल्फाबेट आजाद जैसा कुछ लिखा दिखता है। यानी शाहरुख के कम से कम दो किरदार तो हैं ही, विक्रम राठौर और आजाद। ट्रेलर में शाहरुख के ढेर सारे लुक्स का भी एक लॉजिक है। इस वर्दी पर लगी नेम प्लेट जूम करने पर अंग्रेजी के अल्फाबेट आजाद जैसा कुछ लिखा दिखता है।